तो कोलकाता नाइट राइडर्स और दिल्ली कैपिटल्स के टीम के बीच आईपीएल 2024 का सोलहवां मुकाबला खेला जाएगा शाम के साढ़े सात बजे विशाखापट्टनम यानी कि दिल्ली के होम ग्राउंड में। और आपको बता दें कि ये दोनों ही टीमें अपने पिछले मुकाबले को जीत के आ रही हैं। दिल्ली ने चेन्नई को हराया था तो Kkr ने आरसीबी को हराया था और अब ये दो टीमें आमने सामने भिड़ेंगी। और इस वीडियो में आपको पता चलेगा दोनों टीमों की playing 11 की क्या होगी, दोनों टीमों की सबसे मजबूत playing 11, कौन सी टीम इस मुकाबले को जीतेगी और क्या कुछ होगा, यानी कि प्रेडिक्शन के बारे में भी बात करेंगे, क्या होगा इस मुकाबले में सब आपको पता चलेगा। वीडियो को एंड तक देखिए। हम चलते हैं बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो की तरफ और शुरू करते हैं दिल्ली कैपिटल्स के टीम से, यानी कि दिल्ली के playing 11 के बारे में बात करते हैं। दिल्ली के तरफ से टॉप ऑर्डर में नंबर एक पे डेविड वार्नर और उनके साथ आएंगे पृथ्वी शॉ और तीन पे ऋषभ पंत। लास्ट मैच में हमने ऋषभ पंत को नंबर तीन पे बल्लेबाजी करते हुए देखा था और उन्होंने नंबर तीन पे अच्छे रन भी बनाए थे। So I am expecting him to come at number three once again और वो नंबर तीन पे आ सकते हैं। वार्नर और पृथ्वी शॉ ये दो ओपनर हो गए जो कि ऑलमोस्ट कंफर्म है। मिडिल ऑर्डर में नंबर चार पे मिचेल मार्श, पांच पे ट्रिस्टन स्टब, छह पे अभिषेक पोरेल और सात पे अक्षर पटेल। इन चार खिलाड़ियों को दिल्ली कैपिटल्स की टीम अपने मिडिल ऑर्डर में मौका देगी। यहाँ पे ट्रिस्टन स्टब का जो फॉर्म है वो ऊपर नीचे काफ़ी हो रहा है, तो दिल्ली की टीम उनके जगह पे किसी और को देख सकती है शायद, बट मेरे मेरे हिसाब से एक दो मैचेस में और वो दिखाई दे सकते हैं। बाकी सेम मिडिल ऑर्डर होगा पिछले मैच की तरह। एज ए बॉलर नंबर आठ पे मुकेश कुमार, नौ पे कुलदीप यादव, दस पे एनिच नोकिया और ग्यारह पे खलील अहमद। इन चार गेंदबाजों के साथ दिल्ली कैपिटल्स की टीम उतर सकती है। मैं पर्सनली चाहता हूं कि कुलदीप यादव इस playing 11 में दिखाई दे, दैट्स वाई मैंने उनको इंक्लूड किया है इस playing 11 में। देखते हैं दिल्ली की टीम लेती है या नहीं। एज ए इंपैक्ट प्लेयर इस playing 11 में दिखाई देंगे ईशांत शर्मा। तो इनकी वापसी हो चुकी है, पहले मैच में इनको चोट लगा था बट करंटली वो फिट है, पिछले मैच में खेले भी थे, तो इस मैच में एज ए इंपैक्ट प्लेयर दिख सकते हैं। और ये हो गई दिल्ली कैपिटल्स की टीम की playing 11 Kkr के खिलाफ। अब चलते हैं कोलकाता नाइट राइडर्स के तरफ, लेकिन उससे पहले बताना चाहेंगे कि अगर आपको इस मैच से जुड़ी toss update, fantasy team या मैच प्रेडिक्शन के बारे में जानना हो तो अभी कांटेक्ट करें RAGHAV CRICKET ANALYST को। इनका Telegram चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और comment बॉक्स में है, या फिर डायरेक्ट व्हाट्सएप पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। तो अभी राघव भाई को कांटेक्ट जरूर करें Telegram या व्हाट्सएप के थ्रू। अब चलते हैं कोलकाता नाइट राइडर्स के तरफ। तो इस टीम के तरफ से टॉप ऑर्डर में एक पे फिलिप साल्ट, दो पे सुनील नारायण और तीन पे वेंकटेश अय्यर। ये होंगे Kkr के टॉप थ्री खिलाड़ी। Kkr के टॉप ऑर्डर बैट्समैन बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, तो ये Kkr के लिए बहुत ही अच्छी खबर है। मिडिल ऑर्डर में नंबर चार पे श्रेयस अय्यर, पांच पे रिंकू सिंह, छह पे आंद्रे रसल और सात पे रमनदीप सिंह। इन चार खिलाड़ियों को Kkr की टीम अपने मिडिल ऑर्डर में मौका देने वाली है। जैसा कि हमें पता है कि Kkr की टीम काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है, तो इनके playing 11 में कुछ ज़्यादा बदलाव नहीं होंगे। एज ए बॉलर नंबर आठ पे अनुकूल रॉय, नंबर नौ पे मिचेल स्टार्क, नंबर दस पे हर्षित राणा और ग्यारह पे वरुण चक्रवर्ती। इन चार गेंदबाजों को कोलकाता की टीम अपनी playing 11 में मौका देगी और ये Kkr के तरफ से एज ए बॉलर हमें playing 11 में दिखाई देंगे। और इम्पैक्ट प्लेयर की बात करें तो Suyash Sharma as a impact player इस playing 11 में हमें दिखाई देंगे Kkr के टीम के लिए। और ओवरऑल ये होगी कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम की playing 11 दिल्ली कैपिटल्स के टीम के खिलाफ उनके ही होम ग्राउंड में। तो दोनों टीमों की playing 11 के बारे में बात की, अब थोड़ी बात करते हैं प्रेडिक्शन के बारे में। तो सबसे पहली हमारी प्रेडिक्शन है कि डेविड वार्नर या फिर फिलिप साल्ट, इन दो विदेशी ओपनरों में से कोई एक ओपनर इस मैच में 50 रन बनाने वाला है, यानी कि 50 प्लस स्कोर इन दो विदेशी ओपनरों में से किसी एक ओपनर के बल्ले से निकलेंगे। सेकंड प्रेडिक्शन है कि मिचेल स्टार्क इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे। आपको पता है कि पहले दो मुकाबले में इनको बहुत मार पड़ी है और अभी तक इन्होंने आठ ओवर कराया है, सौ रन खन, सौ रन अपने आठ ओवरों में ये दे चुके हैं, बट दिल्ली के खिलाफ ये इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे, ये हमारी प्रेडिक्शन है और ऐसा होगा भी। और आखिर में कौन सी टीम जीतेगी इस मुकाबले को, तो मैं जा रहा हूं कोरबो लोरबो जीतबो, यानी कि कोलकाता नाइट राइडर्स के टीम के साथ। काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, इनके खिलाड़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, ख़ास तौर से इनकी बल्लेबाजी यूनिट इनको निराश नहीं कर रही। दैट्स वाई मुझे लगता है कि Kkr की टीम दिल्ली कैपिटल्स के ऊपर भारी पड़ सकती है और Kkr की टीम को हम यहाँ पे एज ए विनर प्रेडिक्ट कर रहे हैं। देखते हैं क्या होता है। प्रेडिक्शन का रिजल्ट हम आपको अपने Telegram चैनल पे दे देंगे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अभी जाके हमें वहाँ पे ज्वाइन कर लीजिए, जहाँ के जहाँ पे आपको हर रोज़ कोई ना कोई नई खबर हम देते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ हमारे बाकी वीडियोस को भी देखें, यानी कि चैनल को विजिट करके और भी वीडियोस हैं उन सभी को देखें। मिलते हैं आपसे अगली किसी और वीडियो में, तब तक के लिए do whatever you want to do man, but don't trouble your माता एंड पीटा इन सल्लू भाई स्टाइल।